नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि clearwin gel का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, clearwin gel को कैसे लगाना चाहिए और clearwin gel की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि clearwin gel को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। clearwin gel का उपयोग मुख्य रूप से पिंपल्स और मुहासों की समस्या को ठीक करने के लिए किया जाता है। clearwin gel के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। clearwin gel के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन क्लिंडामाइसिन और निकोटिनामाइड होता है। क्लिंडामाइसिन एक एंटीबायोटिक दवा है जो पिंपल्स और मुहासों के लिए जिम्मेवार बैक्टीरिया को मारती है और बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोकती है। निकोटिनामाइड पिंपल्स और मुहासों की वजह से हुई त्वचा की सूजन और लालपन को कम करती है। इसके अलावा clearwin gel चेहरे पर ऑयल के ज्यादा प्रोडक्शन को रोकती है, क्योंकि ज्यादा ऑयली त्वचा होने पर पिंपल्स व मुहासे होने का जोखिम अधिक हो जाता है। clearwin gel मुहासों व पिंपल्स की वजह से हुए चेहरे पर दाग धब्बों को कम करके रंग को साफ करने में भी मदद करती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि clearwin gel को कैसे लगाना रिकमेंडेड होता है। clearwin gel को लगाने से पहले आपको अपने चेहरे व हाथों को पानी की मदद से अच्छी तरह से धो लेना चाहिए। आप अपने चेहरे को फेस वॉश या साबुन की मदद से भी धो सकते हैं और उसके बाद चेहरे व हाथों को अच्छी तरह सुखाने के बाद clearwin gel की एक पतली लेयर प्रभावित एरिया पर एक उंगली की मदद से हल्के हाथ से फैला कर लगानी चाहिए। clearwin gel को ज्यादा रगड़ कर नहीं लगाना चाहिए। ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर clearwin gel को दिन में दो बार सुबह व शाम को लगाने की सलाह देते हैं। clearwin gel का असर दिखने में दो से लेकर तीन सप्ताह का समय लग सकता है, लेकिन कुछ व्यक्तियों में इससे ज्यादा समय भी लग सकता है। लेकिन ज्यादातर व्यक्तियों में clearwin gel का असर दो से लेकर तीन सप्ताह में दिखने लग जाता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि clearwin gel की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में clearwin gel की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में clearwin gel की वजह से कुछ सामान्य साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे त्वचा में जलन, खुजली, त्वचा में सूखापन और त्वचा की एक पतली लेयर पपड़ी बनकर उतर सकती है। इन साइड इफेक्ट्स को दिन में मॉइस्चराइजर क्रीम या वैसलीन लगाकर कम किया जा सकता है, लेकिन अगर आपको clearwin gel को लगाने के बाद त्वचा में जलन या त्वचा में खुजली ज्यादा होती है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि clearwin gel को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। clearwin gel की वजह से त्वचा सूरज की धूप के प्रति बहुत ज्यादा संवेदनशील हो जाती है, इसलिए दिन के समय में सूरज की धूप में जाने से बचना चाहिए, क्योंकि clearwin gel को लगाते समय ज्यादा देर तक सूरज की धूप में रहने की वजह से त्वचा सूरज की धूप की वजह से डैमेज हो सकती है और त्वचा का रंग काला भी हो सकता है। अगर आपको किसी कारणवश धूप में जाना भी पड़ता है तो सूरज की धूप में जाने से पहले आपको अपने चेहरे पर सनस्क्रीन लोशन को लगाना चाहिए या आप धूप से बचाव करने के लिए अम्ब्रेला यानी छत्ते का भी प्रयोग कर सकते हैं। clearwin gel को आँख, नाक और मुंह के किनारों के पास लगाना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए clearwin gel को आँख, नाक और मुंह के किनारों के पास नहीं लगाना चाहिए। clearwin gel को घाव के ऊपर या त्वचा पर कोई इन्फेक्शन होने पर clearwin gel को लगाना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए clearwin gel को घाव के ऊपर या घाव के आसपास नहीं लगाना चाहिए। 12 वर्ष से कम उम्र के बच्चों के लिए clearwin gel का उपयोग करना रिकमेंडेड नहीं है। प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए clearwin gel को लगाना रिकमेंडेड नहीं है और जो महिलाएं स्तनपान करा रही है उनको भी clearwin gel को लगाने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि अभी इसके बारे में पर्याप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि clearwin gel मां के दूध में निकलती है या नहीं। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को clearwin gel को लगाने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका clearwin gel से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।